तो दोस्तों एपिसोड की शुरुआत में हमें कुछ लोगों को दिखाया जाता है जो कि लकड़ी के बैरल में वाइन लेकर जा रहे होते हैं। तभी कुछ लुटेरे उन्हें लूट लेते हैं। फिर हमें एपिसोड का नाम दिखाया जाता है द बैरल्स ऑफ वाइन। इसके बाद हमें नदी किनारे खड़ी लोलिता को दिखाया जाता है जो कि कुछ सोच रही होती है। तभी डिएगो भी वहाँ आ जाता है और लोलिता से पूछता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। तो उल्टा लोलिता उससे पूछने लगती है कि तुम बताओ तुम क्या छुपा रहे हो। डिएगो कहता है कि मैं कुछ समझा नहीं। तब लोलिता कहती है कि जो लड़का बचपन में इतना बहादुर था, हमेशा कमज़ोर लोगों की मदद करता था, अपने से बड़ों और एक से ज़्यादा लोगों से भी लड़ जाता था, वो इतना डरपोक कैसे बन गया। डिएगो, तुम अगर कुछ छुपा रहे हो तो मुझे बता सकते हो, मैं किसी को नहीं बताऊंगी। तब डिएगो बात घुमा देता है। सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है कि कुछ सिपाही एक आदमी के घर से गेहूं ले जा रहे होते हैं। तभी डिएगो और लोलिता भी वहां आ जाते हैं। डिएगो सिपाहियों से इसकी वजह पूछता है तो सिपाही कहते हैं कि इन लोगों ने टैक्स नहीं भरा इसलिए हम इनके गेहूं ले जा रहे हैं। तब वो आदमी कहता है कि हमारी वाइन चोरी हो गई, इस वजह से हम टैक्स नहीं भर पाए, आप चोरों को पकड़वाने में हमारी मदद करिए, हम आपका सारा टैक्स भर देंगे। आप ऐसे अगर हमारे गेहूं ले जाएंगे तो हम खाएंगे क्या और मजदूरों के पैसे भी कैसे चुकाएंगे। डिएगो कहता है कि सर आप इनकी मदद करेंगे ना। तब एक सिपाही डिएगो को धक्का मारकर गिरा देता है और कहता है चल अपना काम कर, बड़ा आया हमें सिखाने वाला। और फिर सिपाही सबको टैक्स भरने की वार्निंग देकर वहां से चले जाते हैं। अगले सीन में हमें गोंजालिस को दिखाया जाता है जो कि डिएगो के घर खाना खा रहा होता है। बर्नेट कहता है कि सिपाहियों ने सबसे कहा है कि जिनकी भी वाइन चोरी हुई वो खुद ही चोरों को पकड़े। गोंजालिस कहता है कि ये कमांडर रेमंड का आदेश है, इसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता। तभी डिएगो और लोलिता के पापा कहते हैं कि कल हमारी भी वाइन आने वाली है, कहीं लुटेरे उन्हें भी ना चुरा ले। तब गोंजालिस कहता है कि वो आप मुझ पर छोड़ दीजिए, मैं देख लूंगा। अगले सीन में हमें वाइन शॉप के बाहर लोगों की लगी लंबी भीड़ को दिखाया जाता है जो कि वाइन लेने आए होते हैं। लेकिन शॉप ओनर ब्राउन कहता है कि अंगूर की खेती कम होने की वजह से वाइन खत्म हो गई, लेकिन फिर भी अगर खरीदना है तो ज़्यादा पैसे लगेंगे। लेकिन पीने वाले लोग ज़्यादा पैसे देकर भी वाइन खरीद लेते हैं। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि ब्राउन तो वाइन चुराने वाले लुटेरों से मिला हुआ है और लुटेरों से कम कीमत में वाइन खरीद कर ज़्यादा कीमत में बेच रहा होता है। वो उसे और पैसे देता है और वाइन लाने के लिए। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि डिएगो और लोलिता भी अपनी वाइन लेकर आ रहे होते हैं और इस बार उनके साथ सार्जेंट गोंजालिस और कुछ सिपाही भी होते हैं। तभी हमें पहाड़ी पर उन्हीं लुटेरों को दिखाया जाता है। लुटेरों को देखकर सिपाही उनके पीछे चले जाते हैं और वहां सिर्फ गोंजालिस रह जाता है। तभी कुछ लुटेरे दूसरी तरफ से भी आ जाते हैं और गोंजालिस को तलवार दिखाकर वाइन मांग रहे होते हैं। गोंजालिस भी डर जाता है और लोलिता और डिएगो से कहता है कि वाइन इनके हवाले कर दो। और तभी डिएगो डर कर जंगल की तरफ भागने की एक्टिंग करता है। लोलिता कहती है डरपोक कहीं का, हम्म।
और अपनी वाइन लेकर वहां से भाग रही होती है, लेकिन तभी लुटेरे रस्सी काट देते हैं जिससे लोलिता गाड़ी से गिर जाती है। इधर जंगल में डिएगो सीटी बजाकर अपने घोड़े वीटो को बुला लेता है और फिर से zorro में ट्रांसफॉर्म हो जाता है। तभी एक लुटेरा इधर लोलिता को मारने ही वाला होता है कि zorro वहां आ जाता है और उस लुटेरे से लड़ने लगता है। तभी उसका साथी लुटेरा मौके का फायदा उठाकर डिएगो की वाइन लेकर भाग जाता है। zorro उस लुटेरे को हरा देता है और उसका मास्क हटाकर पूछता है कि किसके लिए काम करते हो। तभी गोंजालेस कहता है कि zorro वो मेरा शिकार है और फिर उस चोर के पीछे तलवार लेकर भागता है। zorro बर्नार्ड के कान में कुछ कहता है। इसके बाद हमें बर्नार्ड और कुछ बच्चों को खेलते हुए दिखाया जाता है। दरअसल zorro ने बर्नार्ड से कहा होता है कि उसने वेगा के ड्रमों पर जेड वाला निशान बनाया हुआ था और वो जिस भी घर के सामने मिले वहां पर जेड लिख देना। बर्नार्ड खेलने के बहाने जेड निशान वाले ड्रमों को ढूंढ रहा होता है और उसको मिल भी जाते हैं और वो zorro के कहे मुताबिक उस घर के सामने जेड लिख देता है। इसके बाद हमें ब्राउन को दिखाया जाता है। वो रेमंड को पैसों का लालच देकर वाइन का ठेका चलाने की बात कर रहा होता है। बर्नार्ड भी छोटा zorro बनकर उनकी बातें सुन रहा होता है। तभी एक लुटेरा उसे देख लेता है। बर्नार्ड भागकर ड्रम्स के बीच में छुप जाता है। इधर ब्राउन रेमंड को रिश्वत दे रहा होता है और रेमंड मान भी जाता है। तभी उन्हें बाहर से आवाज सुनाई देती है। एक बदमाश चोरी का माल बेचता है और एक सेना का कमांडर रिश्वत खाता है। फिर खिड़की खोल zorro अंदर आता है। zorro उस आदमी से कहता है कि तुम चोरी का माल बेचते हो, उस हिसाब से तो तुम भी चोर हुए। वो व्यक्ति सबूत मांगता है। तब zorro सबूत के तौर पर उस शख्स को दिखाता है जिसे zorro ने पिछली बार पकड़ा था। वो भी ब्राउन को ही गलत कहता है। तभी उन लुटेरों के कुछ साथी आकर zorro से लड़ने लग जाते हैं। zorro उनको बड़ी आसानी से हरा देता है। तब उन लुटेरों का बॉस आता है जिसने छोटे zorro को पकड़ रखा होता है। तभी छोटा zorro उस लुटेरे को काटकर zorro के पास आ जाता है। फिर zorro और उस लुटेरे बॉस की लड़ाई शुरू होती है। zorro लड़ते लड़ते उसको वाइन के ड्रमों पर ले जाता है और फिर zorro उसे हरा देता है। ब्राउन कहता है कि तुम्हारे पास क्या सबूत है, ये चोरी की हुई वाइन है? zorro कहता है कि वेगा के जो ड्रम तुमने चुराए उन पर पहले से ये निशान बना हुआ था। zorro कहता है कि एक और सबूत भी है, ये ड्रम वाइन से नहीं बल्कि पानी से भरे हुए हैं। रेमंड कहता है कि ब्राउन तुम मुझे वाइन की जगह पानी बेच रहे थे। zorro कहता है कि उसको तो पता भी नहीं था इनमें पानी है कि ये ड्रम चुराए हुए हैं और ये एक और सबूत है। फिर zorro ब्राउन के हाथ से वो पैसों की पोटली लेकर वहां से निकल जाता है और जाते जाते डायलॉग बोल जाता है,
जब जब जुल्म अपना सर उठाएगा तब तब मैं उसे कुचल डालूंगा, मैं फिर आऊंगा।
उधर रेमंड ब्राउन को अरेस्ट कर लेता है और इधर zorro बर्नार्ड से कह रहा होता है कि तुम्हें सिर्फ वही करना चाहिए था जो तुम्हें कहा गया था, अभी फालतू की मुसीबत में पड़ जाते हैं। तो बर्नार्ड कहता है कि तुम भी तो दूसरों की भलाई के लिए मुसीबत में पड़ते हो और मुझे पता है कि तुम कौन हो, तुम डिएगो हो। मैं तो तुम्हें पहली बार देखकर ही समझ गया था। तुम जानबूझकर डरपोक और आलसी बनने का नाटक करते हो ताकि कोई तुम्हें पहचान न ले, लेकिन मैं तुम्हें पहचान गया। फिर हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जहां एक दिन बर्नार्ड बहुत ज्यादा बुखार वाली हालत में डिएगो के गेट पर मिला था। तब डिएगो उसको अपने साथ अपने घर ले गया था। बर्नार्ड भी ये कहता है कि चिंता मत करो, मैं किसी को नहीं बताऊंगा। इसके बाद वो अकेला घोड़े से उतरकर चला जाता है और zorro वो पैसे उन लोगों को लौटा देता है जिनकी वाइन लुटेरों ने चुरा ली थी और फिर वहां से एक गुफा में चला जाता है।
जिसका दरवाज़ा खोलते ही वो सामने बर्नार्ड को देखता है। बर्नार्ड कहता है कि मैंने सही पहचाना था ना डिएगो, आज से मैं भी तुम्हारी मदद करूंगा। इसी के साथ यह एपिसोड भी यहीं समाप्त होता है।